नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. पिछले दिनों Bihar Board के इंटर की परीक्षाएँ संपन्न हुई, साथ ही साथ उसके कुछ दिन के बाद मैट्रिक की परीक्षाएँ भी पूरी कर ली गई, जिसके बाद अब स्टूडेंट को Result का इंतज़ार है। तो वहीं हम आपको बता दें कि इंटर की जो Result है वो मार्च में आएगी और मैट्रिक की परीक्षा की जो Result है वो अप्रैल तक दे दी जाएगी। साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि इन दोनों की जो एग्ज़ाम थे वो फरवरी में ली गई थी और अब इसके Result जो है मार्च और अप्रैल तक आने की संभावना है। क्या कुछ मैट्रिक और इंटर के Result को लेकर ताज़ा अपडेट जारी किया गया है, हम आपको बताते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की इंटर के बाद मैट्रिक की परीक्षा भी बुधवार को संपन्न हो गई। बोर्ड ने इंटर और मैट्रिक की कॉपियों को तेजी से मूल्यांकन के रूपरेखा में तय कर दिया है। बोर्ड ने बुधवार को आयोजित संवाददाता सम्मेलन में बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि इंटर का मूल्यांकन 24 फरवरी से 5 मार्च तक कर दी जाएगी। साथ ही साथ मैट्रिक का मूल्यांकन 1 से 12 मार्च के बीच होगी। इंटर का Result मार्च में तो मैट्रिक का Result मार्च के अंत या 15 अप्रैल तक आ सकता है। इंटर के लिए 123 मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं, जहां 20,427 प्रधान परीक्षा और सह परीक्षकों को नियुक्ति की गई है। वहीं हम आपको बताते चलें कि 10,302 एमपीपी की नियुक्ति की गई है। ये सभी उनसठ लाख चौवालीस हजार सात सौ सतहत्तर उत्तर पुस्तिकाओं की जांच करेंगे। मैट्रिक की परीक्षा के लिए मूल्यांकन कार्य 1 से 12 मार्च के बीच होगा। एक सौ बहत्तर मूल्यांकन केंद्रों पर करीब उनसठ लाख तिहत्तर हजार सात सौ चौहत्तर कॉपियों का मूल्यांकन होगा। मैट्रिक के लिए सत्ताईस हजार छह प्रधान परीक्षक और सह परीक्षक नियुक्ति किए गए हैं। वहीं अगर हम पटना शहर के पांच केंद्रों पर की बात करें तो पटना शहर के पांच केंद्रों पर शुक्रवार से इंटर की परीक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन होगा। इसमें BN college collegiate school, Patna collegiate school, Kadamkuan, GD Pataliputra senior secondary school, Gardanibagh Shahid Rajendra Prasad Singh government plus two school और Gardanibagh government girls high school शामिल है। इन केंद्रों पर दो पालियों में सुबह आठ बजे से दोपहर दो बजे तक की जाएगी और फिर दोपहर के तीन पैंतालीस से रात के नौ बजे तक कॉपियों का मूल्यांकन किया जाएगा। वहीं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि Bihar Board की मैट्रिक की परीक्षा बुधवार को शांतिपूर्वक संपन्न हुई। चौदह फरवरी से लेकर आज तक आयोजित परीक्षा में चौदह फरवरी से लेकर कल तक आयोजित परीक्षा में कुल एक सौ इकहत्तर छात्र छात्राओं को परीक्षा के कदाचार की वजह से निष्कासित कर दिया गया। वहीं एक सौ सत्रह छात्र छात्राओं को दूसरे की जगह पर परीक्षा देते पकड़ा गया। बोर्ड द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार सबसे अधिक सारण में सैंतालीस छात्रों को निष्कासित किया गया। वहीं नालंदा में सबसे अधिक कुल चालीस छात्रों को दूसरे जगह परीक्षा देते पकड़ा गया है। पटना में सिर्फ एक निष्कासित हुए हैं। वहीं कोई भी दूसरी जगह से परीक्षा देते कोई नहीं पकड़ा गया। बुधवार को ऐच्छिक विषय की परीक्षा आयोजित की गई थी। इसमें पूरे राज्य में ग्यारह हजार तैंतीस परीक्षार्थियों ने भाग लिया था। तो Bihar Board की मैट्रिक की परीक्षा कल शांतिपूर्वक संपन्न हुई। अब इसके बाद अब इनके Result की अनाउंसमेंट भी बता दी गई है, जहां पर मैट्रिक की परीक्षा के Result मार्च के एंड से लेकर 15 अप्रैल के बीच कभी भी आ सकते हैं। वहीं अगर बारहवीं कक्षा की Result की बात करें, बारहवीं इंटर की परीक्षा के Result की बात करें तो वो मार्च में Result घोषित हो सकते हैं। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें news4nation। धन्यवाद।